हेलो स्टुडेंट्स आज हम क्लासिक्स की साइंस की वक्षिट अमर 23 कर रहे हैं 24 सेप्टमर के लिए आई है इसमें हम कंपोनेंट्स ओफूड का रिविजिन कर रहे हैं चलिए बच्चों शुरू करते हैं फूड में अलग अलग तरह के नूट्रिंट्स होते हैं जो हमारी बोडी के अलग अलग तरह से हल्प करते हैं प्रोटीन इट इस फांट तूड आउट बोडी इन मसल्स, बोंस, स्किन और हैर बनते हैं auor हमारी बोडी में डिपोसित हो जाता है और जब हमारी बोडी को एनर्जी की जरुरत होती है तो यहां हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है Minerals are those solid substances whose intake helps us in proper functioning of our body Minerals हमारी body को proper function करने में help करते हैं और बहुत सारे बिमारियों से बचाते है Vitamins are found in food we eat and they are very important for the maintenance and growth of our body Vitamins हमारी body के maintenance और growth के लिए ज़रूरी है Water और रफिज भी component हमारे food के लेकिन ये nutrition provide नहीं करते हैं लेकिन body की help करते है Helps in dissolving, absorbing and removing undigested food from the body Body से undigested food निकालने में ये help करते हैं अब इसे लिएकिन कुछ questions है Question number one Name two foods rich in each nutrient Carbohydrate, rice, wheat Protein present होता है pulses में और peas में Vitamins present होता है हमारे fruits में अलग-अलग fruit में अलग-अलग vitamins मिलते हैं Apples आप लिख सकते हैं Orange लिख सकते हैं और भी आप example अपने आप से लिख सकते हैं रफेज फूट और वेज़ेटेबल से मिलते हैं इसका एक्जामपल है पापाया पापाया आप लिख सकते हैं इनमें बटर हमें फैट देता है, पल्सिस हमें प्रोटीन देती है, पटेटो से हमें कार्भो हाइडरेट मिलता है, और फूट से हमें वाइटामिन्स मिलते हैं, आप इनके अलग प्रोड़क्स लिख सकते हैं, जैसे पटेटो से हम चिप्स बना सकते हैं, पल्सिस से हम सूप बना सकते हैं फूर्ट से हम जूस बना सकते हैं और बटर का इस्तमाल हम चिप्स फ्राइ करने में कर सकते हैं आप इसके अलावा और भी डायग्राम ट्रो कर सकते हैं आज की वक्षिट में चुमितने करना है जल्द ही नेक्स्ट वक्षिट के सोलूशन के साथ मिलेंगे